वेल्कम हैं आप सभी का आज हम लोग अपने महामेराथन क्लास जो के GSG के current affair को लेके question बनाया जारहे हैं पचास question को आपको दिया जा रहा है पैतिस question आपके GS से रहते हैं पन्दा question आपके current affair के रहते हैं तो आप लोग ने काफी इस चीच को पसंद किया हैं और कंटिनियसली मैं आपके साथ ये काम लगके कर रहा हूं आज हम लोग अपने चौथे पार्ट के तरफ बढ़ रहे हैं तो आप लोगों से एक छोटा सा निवेदन है कि जब भी आप इस वीडियो को वाच करिए या जब भी आपके एक टैमिंग जो साड़े दसकी आपको दी गई है जैसे ही आप आईए इस पर आपको देखे रिमाइंडर सेट करने को मिलता है आप इसको सेट कर सकते हैं आपको नोटिफिकेशन और भी मिल जाएगा प्लस आप इसको जरूर शेयर करिए अपने वाटसप पे स्टेटस लगा लिया किजिए जैसे ही आप यहां प पचासी, B. अनुशेद बाहत्तर, C. अनुशेद 61, D. अनुशेद 84, आंसर दीजिएगा सारे लोग अपना अपना तो जितने लोग ने आंसर ए टिक किया हैं अनुशेद 85 वे सारे लोग एकदम करेक्त. नेक्स कोश्चन आपके पास है पानिपत का प्रथम युद्ध किस वर्स हुआ ओप्शने 1526 1529 1560 1571 तो इस कोश्चन का जितने लोगों ने ओप्शन नंबर ए सलेक्ट किया हैं 1526 वे सारे लोग एकदम करेक्ट हैं तर्ड नंबर कोश्चन आपके पास हैं दिल्ली का अंतिम हिंदू तो तीन नंबर कोश्चन का जितने लोगों ने सी ओप्शन दिया हेम चंद विक्रमा दित वे सारे लोग एकदम करेक्ट हैं चौता नंबर कोश्चन अली अकबर खान का संबंद किस से हैं ए सहनाई बी सरोद सी तबला डी बांसुरी तो जितने लोगों ने चौते नंबर कोश्चन का वी ओप्शन दिया है सरोद वे सारे लोग एकदम सही हैं अच्छा आप लोगों से एक जबाप कमेंट करें ठीक है तो आप कोश्चन का नंबर के साथ ओप्शन दीजिए जिससे आप भी कंफॉर्म रहें कि कौन सा आप भी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं ठीक है तो कोश्चन का नंबर प्लस ऑप्शन ठीक है आईए फिफ्ट नंबर कोश्चन देखते हैं विश्व डाक दिवस कब मनाया जाता है एच चार अप्रेल बी पंद्रा मई सी बी सितंबर डी नौ अक्टूबर तो पांच नंबर कोश्चन का जितने लोगों ने डी ओप्शन दिया नौ अक्टूबर वे सारे लोग एकदम करेक्ट हैं नेक्स्ट कोश्चन आपके पास है 6 नंबर में गोवा राजी का निर्माड किस सम्विधान संसोधन के द्वारा हुआ तो छे नंबर कोश्चन का जितने लोगों ने सी ओप्शन दिया है 56 नंबर 56 सम्विधान संसोधन वे सारे लोग एकदम करेक्ट हैं सात्वा नंबर कोश्चन है श्यानता की एसाई इकाई क्या है ए पौईज बी लक्स सी वेबर डी हेंडी तो सात्वा नंबर कोश्चन का जितने लोगों ने ए ओप्शन दिया है पौईज ठीक है ये सारे लोग एकदम करेक्ट है नेक्स्ट आठवा नंबर कोश्चन संयुक्त राष्ट संग द्वारा अंतरास्टिय महिला वर्ष किस वर्ष घोशत किया गया तो आठ नंबर कोश्चन का जितने लोगों ने बी ओप्शन दिया है नेक्स्ट कोश्चन नव नंबर का मिडनाइट चिल्डरेन के लेखक कौन है ए आरके लक्षमड बी सल्मान रुजदी सी किरडवेदी डी एपीजे अब्दुलकलाम तो नौ नंबर कोश्चन का जितने लोगों ने बी ओप्शन सल्मान रुजदी दिया है ओप्शन वे सारे लोग एकदम सही दस नंबर कोश्चन किस अनुछेद के तहत राज सरकार को ग्राम पंचायत के संगटन का निर्देश है तो जितने लोगों ने दस नंबर कोश्चन का ओप्शन सी सलेक्ट किया है अनुछेद चालेश वे सारे लोग एकदम सही ग्यारा नंबर कोश्चन मैं ही राज जी हूँ शब्द किसने कहा था या किन का था तो इस कोश्चन का जितने लोगों ने ओप्शन नंबर ए सलेक्ट किया है लुई चोधावा वे सारे लोग एकदम सही है बारा नंबर कोश्चन मानो सरी में वशा का निश्काशन किसके माध्यम से होता है तो बारा नंबर कोश्चन का जितने लोगों ने ओप्शन दिया है गुर्दा वे सारे लोग एकदम सही है नेक्स्ट भारतिय सैनिकों को किस उप नाम से जाना जाता है तो तेरा नंबर कोश्चन का बहुत ही सिंपल आंसर है कन्राड रंटगेन जर्मनी घर्मणी चान चावदा नंबर कोश्चन का जितने लोगों ने डी ओप्शन दिया है वेलम रन राड़ंद्गेन जर्मनी दी-ऑप्शन वे सारे लोग एकदम सही है पंदा नंबह सफ़न, ग्रांड बैंक कहां इस्तित हैए अ प्रशान्द महासागर, बी आटलांटिक महासागर, C आर्केटिक महासागर, D हिंद महासागर तो पंदा नमबर कुश्चन का जितने लोगों ने आप्शन बी सलेक किया है अट्लांटिक मासागर वे सारे लोग एकदम करेक्ट है सोला नमबर कुश्चन नेशनल रिमोट सेंसिंग मसीन या एजेंसी कहां इस्तित है तो सोला नमबर कुश्चन का जितने लोगों ने सी आप्शन दिया है हैदराबाद वे सारे लोग एकदम करेक्ट है सत्रा नमबर कुश्चन संयुक्त राष्ट संग द्वारा किस वर्ष को अंतर राष्टिये साक्षरता वर्ष घोशत किया गया था ए 1975 बी 1989 सी 1987 डी 1990 बी वहला जो आप्शन जो है 1989 है तो सत्रा नमबर कुश्चन का जितने लोगों ने डी आप्शन दिया है 1990 वे सारे लोग एकदम करेक्ट हैं नेक्स्ट वाल स्ट्रीट किस देश में इस्तित है ए अमेरिका बी फ्रांस सी जर्मनी डी इटली तो 18 नमबर कुश्चन का जितने लोगों ने ए आप्शन दिया है अमेरिका वे सारे लोग एकदम करेक्ट हैं 19 नमबर कुश्चन संग लोग सेवा आयोक के सदस्य किसके दोरा नियुक्त होते हैं तो 19 नमबर कुश्चन का जितने लोगों ने ए आप्शन दिया है राष्टे पती वे सारे लोग एकदम करेक्ट नेक्स्ट नैपाली सैनिक को किस नाम से जाना जाता है तो इस कोश्चन का जितने लोगों ने 20 नमबर कोश्चन का बी आप्शन दिया है गोश्चन वे सारे लोग एकदम करेक्ट 21 नमबर कोश्चन वेगम पेट हवाई अड़ा कहां इस्तित हैं ए राजस्थान, बी मुंबई, सी हैदराबाद, डी लखनव तो 21 नमबर कोश्चन जितने लोगों ने हैदराबाद, सी आप्शन टिक किया वे सारे लोग एकदम करेक्ट 22 नमबर कोश्चन भारत का राष्टिय धोज, प्रथम बार लाहोर अधिवेशन में कब फैराया गया था ए उन्निस सो बीस, बी उन्निस सो उन्तिस, सी उन्निस सो सैटालिस, डी उन्निस सो पचास तो 22 नमबर कोश्चन का, जितने लोगों ने, बी उप्शन से लेक्ट किया है उन्निस सो उन्तिस, वे सारे लोग एकदम करेक्ट 23 नमबर कोश्चन, डीन ने सनरचना का मॉडल किस ने दिया था ए, वाट्सन और क्रिक ने, बी, मेंडल ने, सी, फ्लैमिंग, डी, लुविन हॉक तो 23 नमबर कोश्चन का, जितने लोगों ने ए उप्शन दिया है वाट्सन और क्रिक ने, ये सारे लोग एकदम सही है 24 नमबर कोश्चन, भारत वर्स की सबसे अंतिम उत्री सीमा किस अच्छांस पर इस्तित है ए, 36 से लेके उत्री अच्छांस बी, 35 से लेके उत्री अच्छांस सी, 36 से उत्री अच्छांस डी, 37 से लेके उत्री अच्छांस चौबिस नमबर कोश्चन का जितने लोगोंने ऑप्शन D सलेक किया है सैतिस छे उत्री अश्चांस वे सारे लोग एकदम करेक्ट पचीस नमबर कोश्चन अंतराष्टिय जल सायोग वर्स संयुक्त राष्ट संग द्वारा किस वर्स घोशत किया गया था तो पचीस नमबर कोश्चन का जितने लोगोंने डी ऑप्शन लगाया है दो हजार तेरा वे सारे लोग एकदम सही है 26 नमबर कोश्चन राषायन शास्त्र के छेत्र में पर्थम नूबल पुरुसकार किसे मिला ए जैकोबस हेंरिकस वेंट आफ हॉलेंड से बी ऑप्शन जैन्ट इन बरनेज ने सी फैडरिक पैसी को डी रॉंट गेन काऊ या रॉंट जैन तो 26 नमबर कोश्चन का जितने लोगोंने ए ऑप्शन लगाया है जैकोबस हेंडिकस वेंट आफ हॉलेंड इन्हें को मिला है सारे लोग करेक्ट है जिन लोगों ने ए आप्शन से लेक किया है 27 अर्थ सास्र के छेत्र में सरव प्रत्थम किस देश की निवासी को नोबल पर उसकार मिला इ नर्वे वी होलेंड सी जर्मनी डी नर्वे वे होलेंड को संयुक्त रूप से तो शत्ताइस समबर कोश्चन का जितने लोगोंने दी ओप्शन लगाया नर्वे वह हॉलेंट को संयुक्त रूप से वे सारे लोग एकदम करेक्ट नेक्स्ट 28 संबर ओपरेशन कुटीर जोती का संबंध किस से है A. ग्रामीड विद्धुती करड B. सहरी विद्धुती करड C. जल प्रबंधन D. इन में से कोई नहीं तो 28 संबर कोश्चन का अमेरिकी सेनिकों का उपनाम क्या है A. जॉन बुल B. पूलू C. जी आई D. जवान तो 29 नमबर कोश्चन का जितने लोगोंने आंसर C. सलेक्ट किया है G. आई वे सारे लोग एकदम सही है 30 नमबर कोश्चन पे आते हैं विश्ची की पर्थम महिला प्रधान मंतरी कौन थी? S. भंडार नायके B. इंद्रा गादी C. बेनजेर भोटो D. मार्गरेट थ्रेचर तो 30 नमबर कोश्चन का जितने लोगोंने A. आउप्शन सलेक्ट किया है S. भंडार नायके वे सारे लोग एकदम सही है 31 नमबर कोश्चन कैमरा का लेंस बनाने में कौन सा काच का प्रियोग होता है A. पाइरेक्स काच B. फ्लिंट काच C. पोटास काच D. क्रेक्स काच 31 नमबर कोश्चन का जितने लोगोंने B. आउप्शन फ्लिंट काच वे सारे लोग एकदम सही है 32 नमबर कोश्चन भार्दियों दोरा अंग्रेजी में प्रकासित प्रतम समचार पत्र कौन सा था A. बंगाल गजट B. राइज Rhymes of India C. हिंदुस्तान टाइम्स D. दा हिंदू 32 नमबर कोश्चन का जितने लोगोंने A. आउप्शन सलेक किया है बंगाल गजट वे सारे लोग एकदम सही है 33 नमबर कोश्चन चिकित्सा के छेत्र में नूबल पुरुषकार पाने वाले पहले वक्ति कौन थे A. रॉंटिगेन B. जैंटिन C. एमिल एडॉल्फ वान वेहरिं C. इसके बाद D. है जीन हेंद्री डुनांट 33 नमबर कोश्चन जितने लोगोंने C. आउप्शन एमिल एडॉल्फ वान वेहरिं लगाया है वे सारे लोग एकदम सही 34 नमबर कोश्चन इंडिया ब्रांड एक्विटी फंड की स्थापना किस वर्स हुई A. उननीस सो तिरानवे B. उननीस से क्यानवे C. उननीस सो पंजानवे D. उननीस सो चानवे तो जितने लोगों ने 34 नमबर कोश्चन का आंसर दिया है D. उननीस सो चानवे वे सारे लोग एकदम सही 35 नमबर कोश्चन आपके GKGS का लास्ट कोश्चन अमेरिकी संसद को कहा जाता है A. संसद B. कॉंग्रेस C. फ्लोव कैटिंग D. डायट तो इस कोश्चन का जितने लोगों ने B. उप्शन दिया है ठीक है जितने लोगों ने कॉंग्रेस उप्शन दिया है वे सारे लोग एकदम सही है आईए अब बढ़ते हैं अपने करंट अफेर के कोश्चन की तरफ देखते हैं कौन-कौन से करंट अफेर के कोश्चन आज हमारे पास मिलते हैं हमें ठीक है तो इसमें 2019-20 को कलेक किया गया है काफी important कोश्चनों को तो आप देखने को पाएंगे भी काफी अच्छे-च्चे कोश्चन भी आपके पास है दो आईए लेते हैं कोश्चनों को करंट अफेर के कोश्चन आपके पास 36 नमबर कोश्चन है किस भारतिये ने 16 अक्टूबर 2019 को लिस्ट A मैचों में दोरा सतक जड़ने वाले विस्टो के सबसे युवा किर्केटर बनने के उपलब्धी प्राप्त की है A. यसश्वी जयाश्वाल B. सचिन खाड़े C. विक्रम अगरवाल D. प्रविल कटारे तो इस 36 नमबर कोश्चन का जितने लोगों ने A. आप्शन सले किया है SSV जयाश्वाल वे सारे लोग एकदम करेक्ट फिर देखिया साथिस नमबर कोश्चन संपन वीवो प्रो कबड़ी लीग 2019 का किताब किसने जीता A. यू मुंबा B. पटना पाइरेट्स C. हुडेरी पल्टन D. बंगाल वारियर्स तो साथिस नमबर कोश्चन का जितने लोगों ने D. उप्शन लगा है बंगाल वारियर्स वे सारे लोग एकदम करेक्ट नेक्स्ट कोश्चन देखियेगा 38 नमबर कोश्चन आपके पास है हाल ही में किस खिलाडी ने भारत के 65 सत्रंज ग्रेंड मास्टर बनने की उपलब्धी प्राप्थ किया P. सौरी A. उप्शन है P. चिंदानंद B. रौनक साथवानी C. चिंदमयानंद D. सू कुमार सीन तो इस 38 नमबर कोश्चन का जितने लोगों ने D. उप्शन सेलेक्ट किया है सू कुमार सेन वे सारे लोग एकदम करेक्ट नेक्स्ट कोश्चन की तरब चलेंगे 49 नमबर कोश्चन आपके पास है किस महिला किर्केटर ने सो अंतर राष्टिय टी टुन्टी मैच खेलने वाली प्रतम भारतिय होने का गवरो हासिल किया है तो इस कोश्चन का जितने लोगों ने आंसर डी आप्शन दिया है हर्मन प्रीत कोश्चन वे सारे लोग एकदम करेक्ट है नेक्स्ट कोश्चन नेक्स्ट कोश्चन आपके पास है रक्षा मंत्री राजनात सिंग दौरा किस अस्थान पर हाली में करनल चेवांग रिंचैन सेदू का उदगातन किया गया ए असाम बी लद्दाक सी करनाटक दी नागलेंड तो इस चालिस नमबर कोश्चन का जितने लोगों ने भी आप्शन लगाया लद्दाक वे सारे लोग एकदम करेक हैं नेक्स्ट कोश्चन की तरफ चलते हैं 41 नमबर कोश्चन पर अपने 41 नमबर कोश्चन आपके पास है सैफ अंडर 15 महिला चैंपियंशिप 2019 का किताब किस देश ने जीता है काफी इंपॉर्टन कोश्चन है A. भारत B. बांगलादेश C. नैपाल D. भूटान तो इस 41 नमबर कोश्चन को जितने लोगों ने A. ओप्शन दिया है भारत वे सारे लोग एकदम करेक्ट हैं नेक्स्ट कोश्चन पर चलते हैं नेक्स्ट कोश्चन आपके पास 42 नमबर कोश्चन है किस बैटमिंटन खिलाडी ने हाली में प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के भारत की लक्षमी अभियान का समर्थन किया है A. साइना नहवाल B. ज्वाला गुट्टा C. पीवी सिंदू D. अश्वनी पुनप्पा तो इस 42 नमबर कोश्चन का जितने लोगोंने C. आप्शन रखा पीवी सिंदू वे सारे लोग एकदम करेक्ट है Next कोश्चन आपके पास है 43 नमबर परशिद न्यायविद और पूरु प्रोफेशर कैस सयद किस देश के छटे रास्टपती निर्वाचित हुए है तंजानिया जांबिया ट्यूनेशिया नाइजीरिया तो इस 43 नमबर कोश्चन का जितने लोगोंने C. आप्शन लगा है ट्यूनेशिया वे सारे लोग एकदम करेक्ट है Next कोश्चन की तरफ चलते हैं नेक्स्ट कोश्चन आपके पास है चाचट नमबर का आपके पास कोश्चन नमबर 44 है ठीक है चवारे संबर कोश्चन को देखेंगे भारत और किस देश की वाईशेना के बीच हवाई युद्ध अभ्यास शिन्यो मैत्री 2019 का आयोजन किया गया है नैपाल, चीन, रूस, जापान तो इस शवारे संबर कोश्चन का जितने लोगों ने आंसर डी दिया है जापान वे सारे लोग एकदम करेक्ट नेक्स्ट कोश्चन आपके पास 45 नमबर का है ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2019 में भारत को कौन सा अस्थान मिला है A, 94 वेवा B, 99 वेवा C, 102 अस्थान D, ओप्शन 108 वाँस्थान तो 45 नमबर कोश्चन का जितने लोगों ने C ओप्शन लगा है 102 वाँस्थान वे सारे लोग एकदम सही है नेक्स्ट कोश्चन पर चलते हैं नेक्स्ट कोश्चन आपके पास 46 नमबर कोश्चन अंतरिक्ष के इतियास में कितनी महिलाओं ने पहली बार बिना किसी पुरुष शाथी के स्पेस वाग किया है A, 4, B, 3, C, 1, D, 2 तो 46 नमबर कोश्चन में जितने लोगों ने D ओप्शन लगाया है दो वे सारे लोग एकदम सही है नेक्स्ट कोश्चन आपके पास 47 नमबर है ICC ने मैच ट्राई होने की इस्तिती में बाउंडरी की अधिकतम संख्या की वजाए किस नियम से विजेता चुने जाने की खोशना की है A, सूपर उबर B, थ्रो बाल्स C, नॉक आउट D, फर्स्ट रन तो इस कोश्चन का 47 नमबर कोश्चन का जितने लोगों ने A ओप्षन दिया है सूपर उबर वे सारे लोग एकदम सही है सूपर उबर ओप्षन एकदम सही है नेक्स कोश्चन नेक्स कोश्चन आपके पास है अड़तारे संबर कोश्चन नोबल पुरुसकार समिती ने वर्थ 2019 का नोबल सांती पुरुसकार किस देश के परधान मंतरी को देने की घोशना की है A. भारत, B. चीन, C. जापान, D. इथोपिया तो इस कोश्चन का 28 संबर कोश्चन का जितने लोगों ने D. आप्शन दिया है इथोपिया वे सारे लोग एकदम करेक्ट है नेक्स कोश्चन 49 नमबर का गौरी लंकेस मेमोरियल ट्रेस्ट की ओर से प्रधान किया जाने वाला प्रथम गौरी लंकेस पत्रकारिता पुरुसकार किसे प्रधान किया गया है A. अमीस्तिर पाठी, B. रवीस कुमार, C. चित्रा पाठक, D. अतुल अंजान तो इस 49 नमबर कोश्चन का जितने लोगों ने B. आप्चन दिया है, रवीस कुमार, वे सारे लोग एकदम सही है आज का आखरी नमबर का कोश्चन, 50 नमबर का कोश्चन सुमन, S. U. M. A. N. है, क्या है? तो इस 50 नमबर कोश्चन का, जितने लोगों ने A. आप्चन टिक किया है सुरक्षित मात्रित आश्वाशन इसकीम, वे सारे लोग एकदम करेक्ट है चलिए, यहीं पर हमारे वीडियो की स्रीज आज कम्प्लीट होती है अब आप लोगों से जितना सही हुआ है, उतना आप ने तो आप्षन दिया ही है अगर आप टोटल करके भी बताना चाहते हैं, या कोई कोश्चन गलत होगा तो जरूर कमेंट करिए, ठीक है, तो चलिए, आज की वीडियो में बस इतना ही वीडियो कैसी लगी, अन्त में कमेंट जरूर करिए, अच्छा बुरा जैसा लगा होगा कुछ एडवाइस देना होगा, वो भी कमेंट बॉक्स आपके लिए ओपन है, एडवाइस जरूर दीजेगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए, टेक लिए